सिधार शुकला की याद में फिर निकले शेहनाज गिल के आसूं बॉलिवुड डेब्यू से पहले हुई इमोशनल पंजाब की केटरीना केफ शेहनाज गिल अपने बॉलिवुड डेब्यू के लिए पूरी तरह तयार है शेहनाज ने सलमान खान स्टारर फिल्म कभी ईद कभी दिवाली से शूटिंग शुरू कर दी है अपने करियर का नया पढ़ाव शुरू कर शेहनाज की खुशी का ठिकाना नहीं है पर ये पल उनके लिए काफी ज़्यादा भावुग भी है सेट पर शेहनाज को अपने खास दोस्त सिधार शुकला की याद सता रही है बॉलिवट लाइफ ने अपनी रिपोर्ट में सूत्र के हवाले से ये बताया कि शेहनाज इस बड़े प्रजेक का हिस्सा बनने को लेकर खुश है उनका सपना पूरा हो रहा है शेहनाज की एकसाइटमेंट पीक पर है पर इस बड़े दिन में वो सिधार शुकला को काफी मिस कर रही है क्योंकि सिधार को भी इस दिन का इंतजार था रिपोर्ट में बताया गया कि शेहनाज अभी काफी इमोशनल है वे अपने जस्बातों को काबू में नहीं रख पा रही है वे सिधात को याद कर बुरी तरह रो रही है सुतर ने बताया कि शेहनाज करियर में काफी आगे आ गई है उनके सपने सच होने जा रहे है ये बड़ी वज़ह है कि सिधार शुकला को मिस कर रही है वो शेहनास को एक दिन बॉलिवुट पर राज करते देखने का इंतजार है। शेहनास गिल और सिधार शुकला की दोस्ती के किस्से जग जाहिर है। दोनों की मुलाकात विगवस 13 में हुई थी, उनके डेट करने की खबरे थी। लेकिन कभी सेहनास ने अपने प्यार का ओफिशल नहीं किया। सिधात के साथ शेहनास गिल के कई गाने भी रिलीज हुए। सिधात का 2 सितमबर 2021 में काडियर अटैक पढ़ने से निधन हुआ था। शेहनास की ग्रूमिंग में सिधात का अहम योगदान था। एक्टर शेहनास को शाइन करते देखना चाते थे लेकिन किसे पता था की सिधात की ये ख्वाईश अधूरी रह जाएगी।